और अब जो है फाइनली ये क्या है कि इस पार आ चुके हैं। इस पार का मतलब समझ रहे हैं आप? एक तो क्या होता है कि स्टूडेंट जो है तैयारी करता है, मेहनत करता है, अब इनको तैयारी करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अब इनके ऊपर क्या भार पड़ने वाला भारी, ठीक है। अब तक क्या है कि टेंशन फ्री थे ये लोग, अब क्या है टेंशन डबल नहीं फोर टाइम्स हो गया है। तो सबसे पहले आ, मैं सरवर सर को बुलाता हूं और please Divya ma'am, Divya Sharma ma'am please आइए। सर एक क्लैप तो करिए फटाफट से इतना, प्लीज मैम सेट। देखिए सबसे पहले तो आ, सरवर सर जो है इनसे कुछ इनकी स्टोरी और कुछ जानेंगे, उसके बाद आप लोग इनको छोड़ना नहीं है, बहुत मुश्किल से आए हैं ये और इसके बाद वापस नहीं आएंगे, ये भी बता देता हूं मैं आपको, क्योंकि इसके बाद सीधे ये क्या है ऑर्डर ऑर्डर ही करेंगे, इसीलिए तो कोई भी तरह का आपको क्वेश्चन पूछना है बेझिझक होके इनसे पूछिएगा। ये टाइम आप लोग जिस रीजन के लिए यहाँ पे आए हैं उसका फायदा उठाना है, ठीक है। ओके सर प्लीज।
पहले सभी को Law Prep के सभी Students को और यहाँ जो भी मैनेजमेंट है वाले सभी हैं उनको सबको मेरा नमस्कार। और ये सभी जो Students हैं वो आने वाले समय में यहाँ बैठने वाले हैं, ऐसी मेरी आकांक्षा है। मैंने 2005 में अपना एलएलबी किया था, लेकिन तब मैंने प्रैक्टिस शुरू नहीं की। 2016 में मेरे फादर साहब ने मुझे कहा कि आपको प्रैक्टिस ज्वाइन करनी चाहिए, कुछ कारणों से मैंने ज्वाइन नहीं किया था। 2016 में जब मैंने अपनी प्रैक्टिस शुरू की, उसके बाद मुझे फील होने लगा कि जज की कुर्सी पर मुझे बैठना चाहिए, मैं उतनी मेहनत कर सकती हूँ। फिर मैंने अपने जो खाली समय को था उस समय को मैंने ज़ाया नहीं करने दिया और मैं उस समय पढ़ाई शुरू करी। अ, हमारे यहाँ लाइब्रेरी है, वहाँ पर लाइब्रेरी पे खाली समय में बैठ के मैं पढ़ाई करती थी। वहाँ पढ़ाई करते करते फिर मैंने प्री दिया, मेंस दिया और मैं इंटरव्यू तक पहुँची, लेकिन इंटरव्यू में मैं कुछ कारणों से रह गई थी। उसके बाद फिर मैंने नेक्स्ट स्टेप ये सोचा कि नहीं, मैं इस बार भी हार नहीं मानूंगी, एक बार फिर से अपना ये अटैम्प्ट दूंगी। जब नेक्स्ट ये अटैम्प्ट मैंने दिया तो मुझे सफलता मिली है। और मैं सभी को ये कहना चाहूँगी कि आप लोगों को भी प्रयासरत रहना चाहिए और अपना अटैम्प्ट आप दीजिए और फुल एनर्जी के साथ में दीजिए।
जो मैम हमारे Students हैं उनको आप थोड़ा बता सकते हैं कि एकदम स्टार्टिंग से लेकर, मान लीजिए कि कोई आज ही जो है स्टार्ट कर रहा है प्रिपरेशन, वहां से लेकर एंड तक यानी इंटरव्यू तक क्या जो है उनको प्रिपरेशन कैसे करनी चाहिए, क्या-क्या चीज़ें उनको ध्यान में रखनी चाहिए और क्या-क्या चीज़ें ऐसी है जो उनको नहीं करनी चाहिए ताकि उनका पहले ही अटेम्प्ट में जो है हो जाए।
जी, मेरा तो ये वाला अटेम्प्ट सेकंड था और इससे पहले भी एक बार मैं प्री दे चुकी थी, लेकिन मेरा प्री में नहीं हुआ था। जो सेकंड दिए, ये वाला सेकंड में मेरा हुआ है। सबसे पहली बात मैं यही कहना चाहूँगी कि आपके अंदर RJs बनने के लिए पहला पॉइंट है तीव्र इच्छा, तीव्र इच्छा शक्ति। कैसी तीव्र इच्छा शक्ति? जैसे कि अगर एक बाल्टी में पानी हो और अगर कोई आपका सिर उसके अंदर जबरदस्ती डाल दे, तो आपके अंदर उस बाल्टी के पानी में से निकलने की जो मुंह को निकालने की तीव्र इच्छा होगी ना, वो वाली तीव्र इच्छा अगर आपके अंदर RJs बनने की है तभी आपको सक्सेस मिलेगी, अदरवाइज आपको सक्सेस नहीं मिल सकती। बहुत सारे ऐसे ऑब्स्टिकल आते हैं जो आपको तोड़ देंगे और फिर आप बैक ऑफ हो जाओगे इससे। तो पहला पॉइंट है तीव्र इच्छा। देखिए, मैं इसको एक कहानी के माध्यम से भी थोड़ा सा अनुकरण या बना सकते हैं। शेर होता है ना, वो शेर जंगल के अंदर, शेर सबसे बड़ा जानवर भी नहीं है, ना ही सबसे ज्यादा चालाक होता है और ना ही तेज दौड़ता है, लेकिन शेर को पता है कि मुझे शिकार करना है, नहीं तो मैं भूखा रह जाऊंगा। तो वो एक तीव्र इच्छा शक्ति के साथ ये सोचे बिना कि कौन मेरे कंपटीशन में है, कितने, अ, ज़्यादा मुझसे, अ, एलिजिबल स्टूडेंट्स हैं, हम लोग पहले से ये कल्पना करना शुरू कर देते हैं, नहीं नहीं इसके लिए बहुत सारी मेहनत लगेगी, हम इतनी मेहनत हम नहीं कर पाएंगे, हमारी सिटिंग बारह तेरह घंटे की नहीं हो पाएगी, बच्चे बहुत सारे होशियार हैं, बच्चों को बहुत सारे ऐसे भी हैं जिनको सुविधाएं बहुत मिलती हैं, हमारे साथ तो परेशानियां बहुत सारी हैं। इन सबको दरकिनार करिए आप, और आप एक फुल एटीट्यूड के साथ में, ये सोचे बिना कि कौन छोटा कौन बड़ा, और आप फुल एनर्जी के साथ में जब लगेंगे, तीव्र इच्छा के साथ में लगेंगे, तो सक्सेस डेफिनेटली आपको मिलेगी। अगर मैं पढ़ाई की बात करूं तो आज आप शुरू करने वाले हैं ना, तो सबसे पहले आपके पास में अठारह सब्जेक्ट्स हैं, जैसा कि हमारे RJs के कोर्स में है। आप शुरुआत कीजिए जो चैप्टर्स हैं उन चैप्टर्स को याद करने की। जैसे किसी में एटीन चैप्टर्स हैं, किसी में सिक्स चैप्टर्स हैं, आप उन चैप्टर्स को याद कीजिए। आप जब याद करेंगे और आपको याद हो जाएंगे तो बहुत कॉन्फिडेंस आएगा आपको चैप्टर याद करने का, सिर्फ कि ये चैप्टर इससे बिलोंग करता है, ये इससे बिलोंग करता है। उसके बाद में हमें सेक्शंस को याद करना चाहिए, सेक्शंस के नंबर को आप टारगेट कर लीजिए कि मैं डेली फिफ्टी सेक्शंस याद करूंगा। फिफ्टी सेक्शंस को याद कीजिए, उसको बार-बार दोहराइए आप। उसके बाद में जब आप फिफ्टी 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 करते करते आपके फाइव हंड्रेड तक पहुंच जाएंगे, फाइव हंड्रेड इलेवन, अब नए बी एन एस में जो कम हो गए हैं सेक्शंस, जब ये रिवाइज हो जाए तो आप ये नहीं कि हाँ मुझे याद हो गए, आप उसे चेक क्रॉस चेक कीजिए। आप हंड्रेड तक के नंबर्स लगाइए और उसमें से बीच में से चेक, चेक कीजिए कि सेवेंटी सिक्स नंबर का जो सेक्शन है वो क्या बोलता है। इस तरह से हमें बीच बीच में से अपने सेक्शंस को चेक करना पड़ेगा कि हमें बीच में से याद है कि नहीं, क्योंकि एग्जामिनेशन हॉल में Time management भी बहुत वर्क करता है। वहाँ आपको दो घंटे में हंड्रेड क्वेश्चंस का आंसर करना होता है और वहाँ आप ये सोचने बैठे कि सेवेंटी सिक्स में क्या लिखा है और मैं सेवेंटी वन से शुरुआत करूँ, तो आप सेवेंटी सिक्स तक पहुँचते पहुँचते ये होगा कि आप एटी तक क्वेश्चंस करेंगे और हंड्रेड कर ही नहीं पाएंगे, बीस क्वेश्चंस छूट जाएंगे आपके। तो आपको वो भी बीच बीच में से प्रैक्टिस करनी है। Then यहाँ आपकी तैयारी खत्म नहीं होती। कई स्टूडेंट्स बस इतना करने के बाद में सेटिस्फाई हो जाते हैं कि हो गया हमारा, अब तो हम दे सकते हैं, कॉन्फिडेंस आ गया। नो, मैं कहूँगी बिल्कुल नहीं। आपको उसके बारे में अंदर से स्टोरी, उसको सेक्शंस को पढ़ना होगा कि उसके अंदर क्या लिखा हुआ है, और उसके बाद में भी आपको ये समझना होगा कि इसको हम अप्लाई कैसे कर सकते हैं। क्योंकि आपने देखा है जैसे कंपटीशन बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे प्रॉब्लम बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, तो वहां आपको उस प्रॉब्लम को पढ़ के फिर उसमें कौन सा सेक्शन अप्लाई होता है वो भी ध्यान करना होगा, और ये सब आपको बहुत ही एक मिनट के अंदर आपको परफॉर्म करना होगा। एक मिनट से भी कम समय मिलेगा, मेरे ख्याल से वन ट्वेंटी मिनट्स मिलते हैं,
इस बार तो कई बच्चों का छूटा भी है पेपर।
पेपर छूट जाता है। तो ये चीज आपको प्रिपेयर करके जाना पड़ेगा। जब ये सब चीजें हो जाएंगी तो कोई आपको नहीं रोक सकता प्री क्लियर करने से, कोई नहीं रोक सकता। अब आती है बात कि प्री तो जनरली मैडम क्लियर हो ही जाता है, सभी का क्लियर हो जाता है, क्योंकि हम क्या करते हैं, हम रीडिंग करके जाते हैं और रीडिंग में से बीच बीच में से कई सवाल आते हैं और कुछ हमारे तुक्के भी चल जाते हैं, उससे भी हम लोग प्री क्लियर कर लेते हैं। बट मैं आपको कहूँगी मेंस कभी क्लियर नहीं होगा ऐसे, इस तैयारी से हमारा मेंस कभी क्लियर नहीं होगा। तो हमें प्री प्री के साथ मेंस की प्लानिंग भी करनी पड़ेगी। प्लानिंग कैसी कि जब एक शेर अपना शिकार करता है ना, तो वो पहले से प्लानिंग करता है कि कब मेरा शिकार एक जगह पर आएगा, उसकी क्या हरकतें हैं, उन सभी को वो नोटिस करता है और फिर एक बार में वो अपना झपट्टा मार के अपने शिकार को साध लेता है। साधता है ना, उसी तरह से हमें साधना पड़ेगा। यानी प्लानिंग क्या हुई, प्लानिंग ये है कि हमें पहले आ, हमने देखा आ, जो अभी काफी लंबे समय से हम देख रहे हैं कि RJs के जो एग्जाम हो रहे हैं, कभी तो पेपर बहुत लेंदी आता है, कभी पेपर बहुत सिंपल आता है, कभी पेपर में प्रॉब्लम बेस्ड क्वेश्चन होते हैं, कभी डायरेक्ट क्वेश्चंस होते हैं। तो इस इन सब चीजों के लिए आज हमने तो सिर्फ तैयारी करी कि हम तो सिंपल तैयारी करके गए थे और इस बार तो बहुत सारा प्रॉब्लम बेस आ गया इसलिए हमारा नहीं हुआ। आप वो सभी तैयारी, सारी प्लानिंग्स करके जाइए कि अगर प्रॉब्लम बेस आया तो क्या हम इसका आंसर कर पाएंगे, अगर एग्जाम सिंपल आया तो क्या हम उसका आंसर कर पाएंगे, अगर कुछ मेन सेक्शंस में से ही उन्होंने कुछ पूछा तो क्या हम उसको आंसर कर पाएंगे, अगर पेपर लेंदी आया तो हम क्या उसको राइट डाउन कर पाएंगे, सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर पाएंगे, क्या हमारा जो जजमेंट राइटिंग है वो फुली प्रिपेयर्ड है या नहीं है। ये सभी बातों को जब आप एक बार में करके फुल प्लानिंग के साथ जाएंगे तो आप मेंस को टारगेट करके अचीव कर पाएंगे। Third, focus.
फिर मैं वो शेर वाली कहानी बात कहूँगी कि जो शेर होता है ना, वो जब एक टारगेट फिक्स कर लेता है कि मुझे इसका शिकार करना है, तो वो उसी पर फुली फोकस रहता है। उसके सामने अगर बाद में कोई और भी दूसरा शिकार आ जाए, उससे अच्छा शिकार उसे दिखे, तो वो अपना ध्यान उससे हटाता नहीं है। इसी तरह से आपने अगर RJs को फोकस किया है, तो जैसे जैसे क्या होता है RJs की जो जर्नी है हमारी, उसमें हमारे साथ में बहुत सारी डिफ़िकल्टीज आएंगी, कभी फैमिली प्रॉब्लम्स आ जाएंगी, तो कभी पढ़ने में प्रॉब्लम्स आएंगी, तो हम अपना मार्ग चेंज नहीं करेंगे। हम उन मुश्किलों को पार करते हुए फाइनली अपने इस RJs को अचीव करने के लिए अपनी पूरी ताकत झोंक देंगे। जब आप ये करेंगे तो यही स्ट्रेटेजी आपको सफलता दिलाएगी। तो और एक मैं हमारे रामायण का एक दोहा है कि जेहि के जेहि पर सत्य स्नेहु, सो तही मिलई न कछु संदेहु। मतलब जिसका जिस पर स्नेह होता है वो उसको हंड्रेड परसेंट मिलता है। मैंने तो यही करा और मेरा स्नेह था कि मुझे RJs अचीव करना है और मुझे वो अचीव हुआ। तो मैं आप लोगों को भी यही निवेदन करूंगी कि आप लोग भी इसी फुल एनर्जी के साथ में लगे तो आपका भी अचीव ज़रूर। Thank
मैम, जैसा कि आप RJs में सेलेक्ट हो गए हैं, आपकी ज्वाइनिंग भी जो है जल्दी होने वाली है, तो जो फीलिंग है, वैसे फीलिंग तो बहुत अच्छी रहती है और उसको एक्सप्रेस भी जो है हम लोग तो अच्छा फील कर ही रहे हैं, यहाँ के जो बच्चे हैं वो भी बहुत अच्छा फील कर रहे हैं, वो भी बहुत आपसे इंस्पायर भी हो रहे हैं।
you जी।
लेकिन आपको कैसा लगा था जिस दिन रिजल्ट आया था उसमें फाइनल लिस्ट में, फाइनल मेरिट लिस्ट में आपका नाम था, आपकी वो उस वक्त क्या जो है, क्या थॉट पैटर्न था या फिर आपको कैसा फील हुआ, थोड़ा सा?
बहुत ही बहुत, जब एक इंसान अपने टारगेट को जिसको बहुत लंबे समय से अचीव करने की कोशिश कर रहा है, तो उस टारगेट को अचीव करने के बाद तो उसको खुशी को बयान नहीं किया जा सकता कि मैं कितनी खुश थी। पर मैं सारा अपना समर्पण जो है मैंने मेरे पास नहीं रखा, मैंने अपने फादर साहब ने मुझे एलएलबी करने के लिए भी इंस्पायर किया, उन्होंने ही मुझे कोर्ट के अंदर ले जाकर खड़ा किया कि आप जाओ और फाइट करो। मेरा फर्स्ट यही था कि मैं अपने माता पिता के चरणों में जाकर झुक गई थी कि सब कुछ जो है मेरा वो आपके चरणों में समर्पित है। दूसरा, मेरा ईश्वर ने पग पग पर बहुत मदद की। मैं आपको ये कहना चाहूँगी, आप जिस भी धर्म से बिलोंग करते हैं, आप अपने धर्म को बहुत मान के चलिएगा। देखिए, हमारे हम मोटिवेशनल जो क्वोट्स होते हैं ना, उनको अपने सामने लिख लेते हैं, ये करते हैं, बहुत अच्छी बात है, वो आगे बढ़ने में हमारी मदद करते हैं। सबसे ज़्यादा मदद करते हैं हमारे ईश्वर या हमारे माता पिता की जो ब्लेसिंग्स होती है ना, वो हमारी मदद करती है। मेरा सुबह आठ बजे से लगा के मैं रात के बारह बजे तक पढ़ती थी। मेरा यही था, क्योंकि मैंने प्रैक्टिस भी की है तो मुझे इतना ज़्यादा समय नहीं मिलता था, प्रैक्टिस के साथ में मैंने की। तो मैंने जब एक महीना था प्री के लिए, तब से मैंने कोर्ट छोड़ दिया था। तो सुबह आठ से रात के बारह तक मैंने पढ़ाई की है। और फिर बारह तक पढ़ाई करने के बाद मैं बहुत ज़्यादा थक जाती थी और कभी कोई चीज़ याद नहीं हुई तो उसके लिए मम्मी पापा के पास जाके, मम्मी ये याद नहीं हुआ, पापा ये याद नहीं हुआ, पापा जी वापस एनर्जी, अच्छा कोई बात नहीं बेटा आप सो जाओ। फिर उसके बाद में उन्होंने मेरा एनर्जी लेवल हमेशा बढ़ाया। दूसरा, जब भी मुझे कोई चीज़ याद नहीं होती, मैं अपने जो भी आप लोगों के हों ईश्वर जिनको आप मानते हैं, उनका नाम आप लीजिए, एनर्जी लेवल हंड्रेड परसेंट बढ़ता है, आपका फोकस बढ़ता है, आपको टारगेट को अचीव करने की ताकत पता नहीं कहाँ से ईश्वर आपको प्रदान करता है। तो उसने मुझ, उन्होंने मुझे बहुत ताकत दी। तो फिर फुल एंड फाइनल ये है कि जो मैं बन पाई और जो मेरे अचीव जब मैंने किया, तो मैंने अपने मम्मी पापा के चरणों में जाके शीश नवाया और अपने ईश्वर के प्रति आभार प्रकट किया। और फिर तो खुशी का ठिकाना अगले दिन से ये हुआ कि फ़ोन के बाद फ़ोन, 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 फ़ोन। फिर कोर्ट से मैं जुड़ी हुई हूँ तो हमारे कोर्ट के रिलेटेड सभी अधिवक्ताओं ने मुझे एक के बाद एक बुलाया, तो मुझे एहसास होने लगा कि हाँ कोई <laughs> बहुत बड़ा अच्छा पद मैंने हासिल किया है, इसलिए इतना मुझे लोगों का सत्कार, लोगों से सत्कार सम्मान मिल रहा है। ये
एक बात जो है बच्चों के मन में रहती है, बच्चों के नहीं जनमानस के मन में रहती है अगर मैं एक कहूँ तो, कि जो हिंदी मीडियम के बच्चे होते हैं, ये धारणा रहती है कि हिंदी मीडियम वाले जो है उनके लिए RJs टफ रहता है या फिर वो RJs में कम सेलेक्ट होते हैं या फिर हो ही नहीं पाते हैं, तो इसके बारे में आपकी क्या राय है?
जी। जी। मैं यही कहूँगी, मैं हिंदी मीडियम से हूँ और अगर आपने लक्ष्य के लिए आ, मन बना लिया है तो हिंदी मीडियम इंग्लिश मीडियम कोई मैटर नहीं करता। मैंने अपनी हिंदी मीडियम से ही मैंने फुली, मैं तो ये कहूँगी मैंने सरकारी विद्यालय से शिक्षा अर्जित की है और ट्वेल्थ के बाद में ट्वेल्थ से ही मैंने प्राइवेट शिक्षा ली थी, ग्रेजुएशन भी मैंने प्राइवेट ही किया था। हिंदी मीडियम वाले कहीं पीछे नहीं है, बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं। अभी जितना स्कोर मैंने प्राप्त किया है मुझे लगता है मैं उससे अच्छा और कर सकती थी। देखिए, आप हिंदी मीडियम की तैयारी कर रहे हैं ना, अगर आपने पूरी पक्की तैयारी करी है, आप कैसे लिखते हैं आंसर को, कैसे लिखेंगे आप? कोई किसी ने दिया हो तो कोई बताएंगे मुझे? हाँ बताइए आप।
मैं तो सेक्शन शुरू किया और सेक्शन के बाद में जो उन्होंने क्वेश्चन पूछा उसका आंसर डायरेक्टली लैंग्वेज प्लस अपनी लैंग्वेज मिक्स करी, प्रॉपर बैलेंस नहीं लिख पाया।
जी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। मैं यही कहूंगी, जैसे क्या होता है कोई भी सवाल आया, कई बार प्रॉब्लम बेस होता है ना, उसमें ये नहीं दिया रहता कि ये किस एक्ट से सवाल आया है। सबसे पहले आप एक्ट के नाम को लिखिए कि ये इस एक्ट से सवाल आया है। देन आप उस सेक्शन को बताइए कि ये इस सेक्शन में से है। अब हो सकता है कि आपको सेक्शन याद नहीं आ रहा हो, कोई बात नहीं, वहाँ आप छोड़ दीजिए, क्योंकि वहाँ अगर आपने मिस्टेक कर दी तो आपके नंबर कट जाएँगे, है ना। उसके बाद में आप उसे, अगर वो प्रॉब्लम बेस्ड क्वेश्चन है तो प्रॉब्लम बेस्ड क्वेश्चन का आंसर कीजिए और वो आंसर देने के बाद में आप उससे रिलेटेड सेक्शन को राइट डाउन कीजिए। फिर अगर इससे रिलेटेड कोई भी केस लॉज आपको पता है, जो लैंडमार्क केस है या लेटेस्ट केस अभी कोई डिसाइड हुआ है सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट से कोई भी तरह का, उसको आप कोट कीजिए। ये जब आप पूरी तरह से चारों तरफ से क्वेश्चन को कोई भी कोना नहीं छोड़ेंगे, उसको के नंबर काटने का कोई भी कोना नहीं छोड़ेंगे, तो कोई आपके नंबर कैसे काट लेगा? आप बताइए कोई कैसे काट सकता है? मैंने अपने पिछले साल की कॉपी निकलवाई थी, उस कॉपी को निकाल के मैंने देखा तो कहीं ना कहीं मेरे कुछ ना कुछ मिस्टेक्स थी लिखने में। इस बार जब मैंने अपना पूरा आंसर राइट डाउन किया तो मैंने अपने आंसर को फिर से रीड आउट किया, पढ़ा, उसे पढ़कर देखा, मेरे का के की कू में कुछ मिस्टेक्स रह गई जिसकी वजह से अर्थ का अनर्थ हो रहा था, तो मैंने उन सभी को भी वापस इम्प्रूव किया, चेक किया और पूरा अटेम्प्ट किया। एक तो ये तो एक चीज़ हो गई। सेकंड चीज़ मैं ये कहना चाहूँगी, हम क्या सोचते हैं, कई बार कुछ लोगों ने, मैंने ऐसा सुना है पिछली बार, कुछ लोगों ने कहा कि जो क्वेश्चंस आप मान लीजिए इसमें 22 क्वेश्चंस आए, अगर आपने 15 क्वेश्चंस भी बहुत अच्छे से कर दिए तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। मैं कहती हूँ सॉरी, ये नहीं करिएगा आप। आपको रिटर्न प्रैक्टिस आपकी अच्छी होनी चाहिए, आपको 22 के 22 फुली करने हैं, क्योंकि आप जब अपना 100% करेंगे ना तो वो आपको 50% मार्क्स देंगे। तो आप अगर 50% करके आ रहे हैं तो आप 25 मार्क्स ही लेकर आएँगे। इसलिए आपको अपना पूरा पेपर देना है, उसकी प्रैक्टिस आपको करनी है और अच्छे से हर एक चीज को आपको लिखना है। तो हिंदी मीडियम को कोई नहीं रोकता, कभी भी हमारी judiciary ये पार्शलिटी नहीं करती कि हिंदी मीडियम वालों को साइड कर दिया, इंग्लिश मीडियम वालों को प्रेफरेंस दी हो। इस बार तो और इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट्स के इंग्लिश में कम नंबर आए थे, तो ये वाली धारणा यहाँ पर आके समाप्त हो गई कि हिंदी मीडियम वालों को प्रेफरेंस नहीं दी जाती, इंग्लिश मीडियम वालों को दी जाती है। तो आप अपने आप को, आपकी एफर्ट में देखिए, मानिए कहीं ना कहीं हमारी एफर्ट में कमी रहती है, तब हम इंटर मेंस नहीं निकाल पाते हैं, उसको इम्प्रूव कीजिए। मैंने पिछली बार किसी को दोष नहीं दिया और मैंने मेरी कॉपी निकाल कर उसमें अपनी कमियों पर ही ध्यान दिया और अपनी कमियों को ही इम्प्रूव किया, तो आज मैं आपके सामने ही बैठी हूँ। तो हिंदी मीडियम वाले मन से पूरी तरह से धारणा निकाल दे कि आपका सिलेक्शन नहीं होगा। मेरा हिंदी मीडियम में आप अपने निबंध पर बहुत ध्यान दीजिए। हम क्या करते हैं, हमें पता है कि हमें हिंदी मीडियम वाले हैं, हम हिंदी का निबंध तो बहुत अच्छे से कर लेंगे और हम अपने इंग्लिश पर फुली फोकस करते हैं, लेकिन मैं ये कहूँगी इंग्लिश पर तो करना ही है आपको, लेकिन आप अपने हिंदी पर भी फोकस कीजिए कि आपके हिंदी में कहीं कम ना नंबर आ जाए। कभी कभी ऐसा होता है कि हम अपने ही जो हमारा गढ़ है उसी को हम हार जाते हैं और दूसरी जगह को हम अ, दूसरे को अचीव करने के चक्कर में अपना गढ़ हार जाते हैं। इसका उदाहरण बताऊँ तो यूपी में यही हुआ कि अपना गढ़ हार गए हम लोकसभा इलेक्शन में और जो बीजेपी थी और बाकी जगहों पे विजय प्राप्त करी। तो अपने गढ़ को पहले मजबूत कीजिए और उसके बाद में आप इंग्लिश को भी इम्प्रूव कीजिए। जब दोनों तरफ आप अच्छे मार्क्स लेकर आएंगे तो डेफिनेटली हिंदी मीडियम वालों का भी सिलेक्शन होगा। और ये, ये मेरा
ओके मैम, आपने ज़्यादातर सवालों के जो है आपने जवाब दे दिए जो कि बच्चों के मन में रहते हैं, फिर भी जो है हमारे यहाँ पे जो बच्चे आए हैं वो आपसे कुछ सवाल जो है वो पूछना चाहते हैं।
डेफिनेटली
तो जितने भी जने हैं वो जो कि सवाल पूछना चाहते हैं वो एक एक करके सवाल जो है वो पूछ सकते हैं मैम से।
जी।
आप लोग हाथ खड़ा कर सकते हैं।
कोई भी शर्माना नहीं है, क्योंकि इन दी एंड तुम लोगों को भी जो है यहाँ पे बैठना है, इसलिए।
अगली बार मैं चाहती हूँ आप लोग यहाँ आए और सब आप आ सकते हैं। जी मैम,
हेलो मैम,
थैंक यू।
मेरा सवाल ये है कि लास्ट प्री से पहले हमारे पास बहुत ज़्यादा मटेरियल होता है, कोचिंग मटेरियल होता है, नोट्स भी होता है, कुछ भी होता है, तो ऐसा कैसे सिस्टमेटिक करें कि हमारा मटेरियल भी कंसाइज हो जाए और हम ज़्यादा समय व्यर्थ नहीं।
देखिए जो मैं प्री होता है ना, आप बैठ जाइए आराम से। प्री जो है ना, वो प्री आप बेर एक्ट, बेर एक्ट की रीडिंग, मैं ये कहूंगी बेर एक्ट से बाहर कभी नहीं जाता। बेर एक्ट की reading not one time more, एक के बाद एक दस बार कम से कम आपको बेर एक्ट की रीडिंग करनी चाहिए। आप प्री के लिए केवल उसी को फोकस कीजिए। अगर आपने बार बार बेर एक्ट की रीडिंग करी है तो सवाल जहां तक हमारी judiciary जो देती है वो सवाल वहीं से ही पुटअप होता है। इसके अलावा भी हमें लैंडमार्क जजमेंट वगैरह को देखना पड़ता है, वहां से भी सवाल आते हैं। तो आप मेन पहले बेयर एक्ट को फोकस कीजिए। इसके बाद जब हमारी जर्नी यहाँ कंप्लीट होती है प्री की, देन फिर हमको जब मेंस के लिए टारगेट करना होता है तो मेंस के लिए हम बहुत सारा जो प्रोवाइड करवाते हैं हमारे कोचिंग सेंटर्स वगैरह उनकी, या और भी बुक्स हैं बहुत सारी, लॉ फाइटर्स वगैरह हैं, इन सबको आप लेकर साथ में अपनी, अगर आपने साल भर पहले प्रिपरेशन करी है तो, तो आप अपने भी नोट्स तैयार कर सकते हैं। कुछ मैटर यहाँ से लिया, कुछ मैटर जहाँ आपको लॉ फाइटर में से अच्छा लगा, कुछ बुक्स में से अच्छा लगा, कुछ कोचिंग सेंटर्स वालों ने अपने प्रोवाइड कराया उसमें से आपको अच्छा लगा, उन सबका सेलेक्टिव, सेलेक्ट कीजिए, उनमें से लेकर आप अपना ये तैयार कर सकते हैं। और तैयार करके आप अपने को, क्योंकि बहुत अगर आप कभी किसी इस दिशा में गए उस दिशा में गए कि मैं इसमें से पढ़ लूँ उसमें से पढ़ लूँ, तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। तो एक पहले से ही प्रिपरेशन आपको करके रखनी चाहिए कि मुझे इसमें से मैटर चाहिए, और अपने नोट्स रेडी कर लीजिए और फिर आप पढ़ाई कीजिए। तो मैंने तो सच पूछे तो नोट्स रेडी नहीं किए थे, मैंने तो सीधे क्वेश्चन आंसर फॉर्म में उनको याद किया। फिर लॉ फाइटर, मेरी सेल्फ स्टडी थी तो मैंने लॉ फाइटर में से लिया, कुछ लैंडमार्क जजमेंट को मैं अटैच कर लेती थी, अपने जो वो स्टिक नोट्स आते हैं वो छोटे वाले उनको लगा लेती थी वहीं पे, और वहीं लिख कर उनके, लिख कर वहीं से याद करती थी और बार बार मेमोराइज करके मैंने इस तरह से अपना अचीव किया।
नेक्स्ट, हाँ, उनको
First of all, congratulations to ma'am.
Thank you.
जो लास्ट RJS गया था, that was my first attempt. तो मैं आपसे ये सुनना चाहती हूँ किस तरीके से मैंने मेरा पेपर एनालाइज किया, उसमें मैं सिविल में, सिविल पोर्शन में काफ़ी ज़्यादा लैक कर गई। तो आपसे ऐसी कुछ टिप्स चाहिए, कुछ सजेशंस चाहिए आपके, जिससे मैं मेरा सिविल पोर्शन और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर सकूँ।
Same problem here. मैं सी-, सीपीसी, जैसे कि आपको पता ही है, सेक्शन भी है, ऑर्डर भी है, सेक्शन के साथ में ऑर्डर को अब हमें पढ़ना है, तो हम उस चीज़ को जो मुश्किल है ना उसको हम दरकिनार कर देते हैं कि इसको बाद में पढ़ेंगे। जब मैं सीपीसी को नहीं कर पाई और मुझे भी पिछले वाले में ही लगा, तो मैंने अपनी कमजोरी को अपनी ताकत बनाया और मैंने सीपीसी को सोचा कि मैं इसको बहुत अच्छे से प्रिपेयर करूँगी, और फिर मैंने सबसे पहले सीपीसी की रीडिंग शुरू करी। बार बार 158 सेक्शंस को मैंने रिवाइज किया। उसके बाद मैं उन ऑर्डर्स को पूरी तरह से रीड आउट किया, फिर उन ऑर्डर्स को उन सेक्शन के साथ रिलेट करके पढ़ा। फिर मैंने लॉ फाइटर की भी मदद ली, लॉ फाइटर से मैंने पढ़ा। इसके बाद में मेरे फादर साहब ये कहते हैं कि, आ, reading and writing and conference ये आप कीजिए। तो कुछ बच्चे मेरे से, आ, कोर्ट में जुड़ गए थे जिन्होंने कहा हमें आप पढ़ाइए। मैं उन बच्चों को वहीं पर अपने कोर्ट में ही, हमारे जो सीट है वहीं पर पढ़ाती थी। तो उनको वो पढ़ाने से, उनको वो बताने से मेरे अंदर जो कम-, जो कमियां थी, जिन जो मुझे लगता था कि ये चीज़ मुझे समझ में नहीं आ रही है, उनको बताने से वो सारी चीज़ें मेरे समझ में आने लग गई। तो मैं ये कहूँगी कि आप अपना टाइम स्पेंड उस सब्जेक्ट पर ज़्यादा कीजिए जिस पर आपको लगता है कि मैं कमज़ोर हूँ। जो आपका कमज़ोर पार्ट है ना, उस पर आप और ज़्यादा फोकस कीजिए। डेफिनेटली आपके रीडिंग से, राइटिंग से और कॉन्फ्रेंस से, तीनों से वो चीज़ ज़रूर मजबूत होगी। तो आप आज से अपना ज़्यादा टाइम अपने सीपीसी को दीजिए या और भी सिविल जो पार्ट है उसको दीजिए, तो वो 100% आपको समझ में आएगा। Thank you.
और कोई कुछ सवाल कुछ पूछना चाहते हैं मैम से? तो, तो मैम के साथ हमारा जो इंटरव्यू कह लीजिए या वार्तालाप कह लीजिए वो बहुत ही फ्रूटफुल रहा है और हम लोग पूरी Law Prep judiciary फैमिली की तरफ से जो है मैम को उनके उज्जवल भविष्य के लिए जो है बधाई देना चाहते हैं।